जनता दल बदलू है, जिधर मर्जी को लुढ़क जाती है।
नेता सभी बनते हैं, नेता बनने को क्या है, नेता पे मैं भी बन के खड़ी हो जाऊँ, वोट दो तो।
मैं तो जो देश के लिए काम करेगा उसको सपोर्ट करूंगा।
जो सत्तर साल से ऊपर है वो उनका आने जाने में बड़ी परेशानी हो रही है।
विधायक जी काम जरूर कर रहे हैं, लेकिन क्या है वो काम आधा करते हैं आधा छोड़ जाते हैं।
समस्या ये है कि यहाँ पर है ना, आए दिन तो सीवर रुक जाते हैं।
नेता सभी बनते हैं मगर सफाई काम कोई करने नहीं आता।
काम ही नहीं करते, सब चोर हैं जी, कोई भी आ जाए।
गली में कोई सफाई नहीं है, कोई आके केयर नहीं करता है। जब इलेक्शन आते हैं तो सब लोग आ जाते हैं वोट लेने। सफाई का भी यही हाल है, जमादार एक दिन आता है, चार दिन छुट्टी होती है।
दिल्ली का तो सत्यानाश हो रहा है आम आदमी पार्टी और बीजेपी के चक्कर में।
क्या बताना चाहेंगे यहाँ की साफ सफाई को लेकर?
देखो जी, खुश तो कोई नहीं है, जनता दल बदलू है, जिधर मर्जी को लुढ़क जाती है। अब ये आके दिखाओ ये कौन करे, खुदवा के तो रख दिया है, ठीक है। कहीं नालियाँ बंद है, कहीं गंदगी है। देखो ये दिल्ली का ये हाल है। यहाँ पे पानी के लिए पूछो जनता से, पानी के लिए भी कितना परेशान है हम। हमने कम से कम तीन महीने हम पानी के लिए परेशान थे। किसी किसी से पानी मांगा, जिनके बोरिंग लगी हुई है उन्होंने भी रो रो के पानी दिया है। हमारे को पता है हमने जैसे पानी यूज़ करा है।
लेकिन यहाँ के कुछ लोग हैं बोल रहे हैं चौबीस घंटे पानी आता है।
कोई चौबीस घंटे पानी नहीं आता। कौन कह रहा है चौबीस घंटे पानी? जिनके बोरिंग है उनके चौबीस घंटे पानी आ रहा है।
यहाँ पे यहाँ पे चौबीस घंटे पानी आता है मानकपुरे में। हमारे यहाँ तो आता है जी, शुरू से आता है, कांग्रेस के टाइम से आता है जी। वो कांग्रेस नहीं करा था ये काम यहाँ पर, हाँ ना किसी बीजेपी ने काम करा यहाँ पे, ना आम आदमी पार्टी ने करा। और जो vishesh ravi अभी जीत के बैठा हुआ है ना, वो तो आता ही नहीं है। वो वो तो अपने वहीं देवनगर में ही काम करा रहा है, वहीं बापा नगर में काम करा रहा है, यहाँ कोई नहीं करा रहा काम। सब बस तोड़वा के छोड़ दी गली। अब कौन करेगा इसको? है हफ्ता हफ्ता दस दिन होगा इसको टूटे हुए, पता नहीं कौन कराएगा।
vishesh ravi के तो ऑफिस भी जाओ तो vishesh ravi से तो मिलते नहीं है। वो तारीखों पे तारीखें, आज नहीं बैठेंगे, शाम को चार बजे से पाँच बजे तक है, बस धक्के खाते रहो कि दस जनों को लेके जाओ, जब सुनाई होगी, जब सुनाई, कोई सुनाई नहीं है।
हैप्पीली मैं वहाँ पे मैं मैं वहाँ कंप्लेंट करने गया था, भाई सिविल लाइन डलवा दो, ये करवा दो, वो करवाओ। कहता है भाई सौ आदमियों के साइन लिया। भाई एक बार बता, जब इलेक्शन लड़ने के लिए आता है तब तब हम कहते हैं तेरे से दो सौ आदमियों के साइन लाया, सौ के साइन लेकर तब तेरे को वोट देंगे। हैं वैसे वो जो है कि अपने आप वो अपनी मर्जी यूँ कहता है कि भाई सौ आदमी लाओ, पचास आदमी लाओ, लेडीज़ों को लेकर आओ हमारे ऑफिस में, पर क्यों लेकर आए? फोटो खींच के रखेगा इनके, क्या करेगा वो उनका? हैं काम ही नहीं करते, सब चोर हैं जी, कोई भी आ जाए इस इस क्षेत्र में जो भी जीत कर आता है सब चोर हैं, चाहे वो बीजेपी का हो चाहे वो आम आदमी पार्टी का हो, सारे चोर हैं हमारे हिसाब से तो जी। कांग्रेस ने टाइम काम किया था, जो बात है जब से ही बनी हुई है बस ये गलियाँ, उसके बाद से किसी ने मानकपुरे में काम नहीं करा जी।
जनता परेशान है, लेकिन किसी के पास देखो काम प्राइवेट है, काम करेंगे, उनके पास जाके हम धक्के खाएंगे तो फिर हम रोटी रोजगार कहाँ से करेंगे, ये बताओ।
जिस तरीके से आप परेशानियां बता रहे हैं तो क्या लगता है जो आप विधायक है वो जीत पाएंगे दोबारा यहाँ से?
मुश्किल है जीत पाना तो, लेकिन जनता का हम कुछ कह नहीं सकते। दल बदलू है, किधर को लुढ़क जाए किधर को नहीं लुढ़के। मैं तो ये कहती हूँ कि सब एक हो जाओ, कोई किसी को वोट मत दो। कमा के कौन खा रहा है, हम मेहनत करके तो हम खा रहे हैं ना।
या वो हमारे घर में राशन डलवा रहे हैं, आके हमारे को देख रहे हैं हम कैसे रह रहे हैं कैसे नहीं रह रहे हैं। कोई कुछ नहीं करता, सिर्फ वोट के देख के ना, हाँ जी आप हमें देना हमें देना, हाथ जोड़ लेंगे। जनता पागल है, गले में हार डालना है, हाँ जी हाँ जी हम आपके गले में डालेंगे, हार देंगे, आपको ही वोट देंगे, लेकिन फिर भी दे देती हैं वो, उनको कुर्सी मिल जाती है, आराम से रहते हैं, हम लोग फिर वहीं के वहीं हैं।
जो सरकार भी अभी यहाँ से जीतेगी उनसे आपकी क्या मांग है?
हमारी क्या मांग है, हम तो ये चाहते हैं दिल्ली का हाल देख लो, राशन टाइम पे नहीं मिलता, पानी टाइम पे नहीं मिलता, राशन लेने जाओ आटा नहीं है, गेहूँ लेने गेहूँ ले लो, चीनी लेनी है चीनी नहीं है, तो क्या करेंगे। महंगाई देख लो कितनी हो रही है। जो प्राइवेट इंसान काम कर रहा होगा और किराए पे रह रहा होगा तो कहाँ से खाएगा ये बताओ, और अपने बच्चों को कहाँ से खिलाएगा? ये नहीं दिख रहा महंगाई कितनी हो रही है। पचास रुपये किलो सब्जी है, कोई सी भी देख लो। हमारे आज से दस पंद्रह साल पुरानी बात है, कम से कम दस और बीस के बीच में सब्जियां थी, आराम से गरीब खा लेता था लेके। अब कोई नहीं खाता, पहले सोचता है, लेने से पहले सोचता है हम ले या नहीं ले।
देखो जी, यहाँ यहाँ पे पूरा ही आम आदमी पार्टी का जोर है। अब देखते हैं यहाँ पे कौन सी सरकार आती है, पर मेरे हिसाब से जो अच्छा काम करे वो बेस्ट होता है, और जो अच्छा काम करेगी वही सरकार आनी चाहिए मेरे हिसाब से, बस।
चलिए आपसे इसके बारे में भी पूछ लेते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे औरों से भी पूछा, ये जो ईंटें पड़ी हुई हैं, गंदगी पड़ी हुई है, तो कुछ लोग इसको मलबा बता रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं छः दिन से पड़ी है, साफ नहीं हटाई जा रही है, तो आप क्या बताना चाहेंगे इसको लेकर?
मैं तो इसको मलबा ही कहूँगा, मैं इसको कुछ नहीं कहूँगा, क्योंकि देखो सरकार है जो भी आएगी, एमसीडी के अंदर आए या तो फिर बाहर आए, एमसीडी के अंदर जो आई भी आएगा वो काम करेगा, और जो भी काम करने के लिए सक्षम होगा वो ही व्यक्तिगत आगे बढ़ेगा।
इनकी वजह से कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है?
हाँ, सब लोगों को सामना करना पड़ा है। देखो आप, ये लोग खड़े हुए हैं, ये रे ये रे ये रे ये रे, सारे लोग खड़े हुए हैं।
जो सत्तर साल से ऊपर है वो उनका आने जाने में बड़ी परेशानी हो रही है। अब ये तो खोद के चले गए, आ नहीं समझ। अब आने जाने में हम दस बार गिरते गिरते हैं सुबह से शाम तक। ये बच्चे पकड़ लेते हैं, अगर ये बच्चे नहीं पकड़े हैं तो हमारा तो हाथ पैर टूट जाए ना।
तो इनका हटाने का कोई समय सीमा दिया गया हो यहाँ पे विधायक की ओर से?
कुछ नहीं, कुछ नहीं दिया जी, कुछ नहीं दिया।
लेकिन अभी कुछ लोग हैं यहाँ पे कह रहे हैं नहीं ये तो मलबा ही तो अभी हट डाला है और हट जाएगा। अभी हमने यहाँ पे दो तीन लोगों से
ये मलबा नहीं है, ये मलबा नहीं है। मलबा होता है जो नालियों में से निकलता है, मलबा वो होता है। ये ईंट रोड़ी है जो कि बिछाई जाएंगी, मलबा नहीं है ये।
तो कितने समय से यहाँ पे पड़ा हुआ है?
ये एक हफ्ता हो गया।
एक हफ्ता हो गया। और इसको कुछ हटाने के लिए उन्होंने बताया होगा कि कब हटाया जाएगा या कब सड़क?
टाइम कोई नहीं है, टाइम कोई नहीं है।
जैसे कि यहाँ पर आपके विधायक है जो कि ये देख रेख करते हैं, तो लगता है कि यहाँ से आपके विधायक दोबारा जीत पाएंगे एमसीडी चुनाव में?
नहीं देखो, काम तो अच्छा ही कर रहा है आप वाला भी काम।
लेकिन अगर काम अच्छा कर रहे हैं, आप बता रहे हैं कि यहाँ पे ईंटें रोड़े बहुत दिन से पड़े हुए हैं, हटाने।
ये गली बनवा रहे हैं लोगों के फ़ायदे के लिए, आज परेशान हो रहे हैं, लेकिन एक हफ्ते के बाद तो मतलब जब बन जाएगी जब तो ठीक हो जाएंगे ना। मतलब नहीं, हम पार्टी कोई भी बनो, पार्टी जो कोई भी आप वाली बनो, बीजेपी की बनो, काम तो सबने ही करना है। जो उनको पैसा मिलता है वो तो काम सारा लगाएंगे ना जी।
विधायक जी काम ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन क्या है वो काम आधा करते हैं आधा छोड़ जाते हैं। अगर आज उन्होंने सीवर की कोई लाइन डाली है दो दो महीने तक, ये जो आप देख रहे हैं कोई भी गली चले जाओ वहाँ पे फर्श नहीं होता, ना प्लस्तर होता उसमें, ऐसे ही टूटी हुई ऐसे ही छोड़ी। आप किसी भी गली में चली जाइए, सब ऐसी टूटी फूटी पड़ी हुई हैं। किसी गली में भी पल-, फर्श पूरा नहीं हुआ है। जो ठेकेदार है वो काम नहीं करता ढंग से इनका, बस पाइप डाल के छोड़ देते हैं। बाकी जनता बेचारी परेशान। आप देखें साथ वाली गली में चले जाइए, वहाँ भी बुरा हाल है, हर गली में बुरा हाल है मानकपुरे में। एमसीडी वाले सुबह जो एम्प्लॉइज़ हैं वो झाड़ू लगा देते हैं, जो उनका काम वो कर देते हैं। आजकल तो जो खत्ता था, खत्ते की हमें बड़ी परेशानी थी, पहले खत्ता कूड़ा बाहर पड़ा रहता, लेकिन आजकल कूड़ा खत्ते के लिए मैं धन्यवाद करता हूँ एमसीडी के अधिकारियों का, कूड़ा खत्ता बाहर नहीं होता और सफाई रहती है उसमें।
तो आप यहाँ के काम से सहमत हैं या फिर आज सहमत?
बिल्कुल हम एमसीडी के काम से सहमत हैं।
क्या बताना चाहेंगे यहाँ की समस्याओं को लेकर?
समस्या ये है कि यहाँ पर है ना आए दिन तो सीवर रुक जाते हैं को, और मतलब हम कंप्लेन कर कर के थक जाते हैं, कोई आता नहीं है। जैसे तैसे आता है, खपच्ची मारी और चले गए, कोई मतलब नहीं है उनको है। अब ये देखो यहाँ आए दिन कुछ ना कुछ चलता ही रहता है, हम तो वैसे ही परेशान हो चुके हैं। अब ये हमारा एक परेशानी यह है कि हमारा राशन कार्ड तक नहीं मिला हमको। 2018 में अप्लाई किया था और जब 2022 चल रहा है, हर बारी वो एक ही शब्द बोलते हैं कि जी आ जाएगा, इलेक्शन के आसपास आएगा, इलेक्शन के, और अभी तक कुछ नहीं आया। दुनिया को राशन मिल रहा है, हमें तो राशन भी नहीं मिल रहा, हमें बाज़ार से ख़रीद के खाना पड़ रहा है। हम बहुत परेशान हैं इसीलिए। और मतलब अभी ये पाइप लाइन है, गंदा पानी आ रहा है क्योंकि पाइप जो थे पुराने वो जंग खाए हुए हैं तो पानी आता है। अभी आप देखोगे ऐसे आ रहा है बिल्कुल स्लो स्लो, मतलब खुल के पानी नहीं आ रहा क्योंकि वो जंग खाए हुए पुराने पाइप लाइन लगी हुई है।
गली में कोई सफाई नहीं है, कोई आके केयर नहीं करता है। जब इलेक्शन आते हैं तो सब लोग आ जाते हैं वोट लेने, बाकी कोई आके देखता नहीं है। नेता सभी बनते हैं मगर सफाई काम कोई करने नहीं आता। नेता सभी बनते हैं, नेता बनने को क्या है, नेता मैं भी बन के खड़ी हो जाऊँ, वोट दो तो काम भी तो होना चाहिए ना, काम कोई करता नहीं है। बाकी नेता बनने के लिए हम ये करते हैं, हम ये करते हैं। देखिए ना क्या हो रहा है, हफ्ता दस दिन हो गए हैं, सड़क खुदी हुई है, कोई मतलब नहीं है। अब ये हो रहा है, ये हो रहा है, आज बनेगी कल बनेगी। ऐसी सफाई का भी यही हाल है। जमादार एक दिन आता है, चार दिन छुट्टी होती है। हम लोग स्मेल इतनी होती है कि देख नहीं सकते, कोई डस्टबिन नहीं है, कोई कुछ नहीं है। डस्टबिन होता भी है तो लोग फेंकते भी नहीं है। अब क्या किया जाए, आप बताइए ना। आप कोई प्रॉब्लम है, कोई सोल्यूशन है तो इसका बताइए। पानी का भी यही हाल है।
तो क्या आपको लगता है कि आप विधायक यहाँ से दोबारा जीत पाएंगे, जितना लोगों की यहाँ पे समस्या है?
देखिए वैसे विधायक जी काम तो कर, करते हैं, ये बात नहीं कह रही, विधायक जी काम करते हैं यहाँ के, मगर ये ऊपर वाले जो लोग हैं, बीच वाले लोग ना, वो काम को होने नहीं देते।
तो विधायक जी यहाँ का हालचाल लेने नहीं आते?
आते हैं, वो भी आते हैं, आते हैं, कभी कभी आते हैं वो भी। बाकी जो बीच के लोग हैं वो अपने नेता बन जाते हैं और कुछ करते नहीं हैं वो भी।
यहाँ विधायक जो हैं जो हैं वो एमसीडी में तो बीजेपी है और विधायक जो हैं वो आम आदमी पार्टी के हैं, तो उनकी कसी में ना कि हम नहीं काम करने देंगे, इस चक्कर में दिल्ली का तो सत्यानाश हो रहा है आम आदमी पार्टी और बीजेपी के चक्कर में। क्योंकि मैं देखता हूँ कहीं डेवलपमेंट ही नहीं है। मैं स्कूलों में भी देखता हूँ, मैं अपने बच्चे का गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन कराना चाहता था, मैं स्कूलों में गया और मेरे बेटे का एडमिशन नहीं हुआ, हार के मुझे प्राइवेट प्राइवेट पढ़ रहा था तो मुझे कहा भैया तू प्राइवेट ही पढ़ता रहे। तो देश का तो वैसे दिल्ली का तो बहुत बुरा हाल है, और आप देख ही रहे हैं कि दिल्ली का क्या हाल है कि ये हो गए दस बारह दिन हो गए इसे टूटे हुए, और कोई बेचारा बुजुर्ग जा रहा हो, गिर जाए, बेचारे की कोई प्रॉब्लम हो जाए किसी, इसमें ना तो वो आम आदमी पार्टी कुछ करेगी ना वो बीजेपी वाले कुछ करेंगे इसमें।
जिस तरीके से यहाँ पर गंदगी है, पूरी गली में जो है गंदगी फैली हुई है, तो जाहिर सी बात है मच्छर भी होते होंगे। तो क्या विधायक जी की ओर की या यहाँ की जो देख रेख करते हैं उनकी ओर से यहाँ पर चिकड़ छिड़काव किया जाता है?
नहीं, कोई छिड़काव विड़काव ऐसा कुछ नहीं किया जाता ना मैं देखता मैम। अभी तो आप आज ये खुदाई है, आप किसी दिन संडे के दिन आइए, अगर यहाँ का और अच्छा माहौल देखना है तो आप यहाँ देखिए कि लोगों ने यहाँ खत्ता बना रखा होता है, इतना कूड़ा पड़ा रहता है कि मच्छर क्या, छोटे छोटे बच्चे हैं बेचारे, अगर मच्छर हो जाते हैं डेंगू होने के डर रहता है हमेशा, हमें खुद परेशानी रहती है। रिश्तेदार आते हैं वो देखते हैं गंदगी है, गुस्से के साथ ही देखते आते हैं यार गली का क्या हाल हो रहा है। तो बहुत प्रॉब्लम है मैम, ये बीजेपी और आम आदमी पार्टी के चक्कर में ज़्यादा प्रॉब्लम है। या तो
ये अपनी चुनाव की रणनीति में लोगों की आम समस्या नहीं सुन पा रहे।
बिल्कुल मैम, और एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि यहाँ से अगर आम आदमी को पार्टी को वोट पड़ जाए तो वो बीजेपी वाले कहते हैं कि आपने हमें वोट नहीं दिया तो हम नहीं काम करेंगे। अगर यहाँ बीजेपी को वोट पड़ जाए और आम आदमी पार्टी को ना पड़े तो वो कहते हैं कि जी हम वोट हम कुछ नहीं कर सकते जी। एक ये भी बहुत बड़ी समस्या हमारी एरिया की।
तो हम तो यहाँ के लोगों को सिर्फ ये कहना चाहेंगे कि आप उन्हें देखिए जो आपका काम कर रहे हैं, जो आपको फैसिलिटीज़ दे रहे हैं, आप उन लोगों को उन्हें वोट देनी चाहिए ना।
नहीं देते तो हम उन्हीं लोगों को हैं, लेकिन फिर वो बाद में वही है ना कि जैसे हमने तो विधायक जी को दिया, vishesh ravi जी को, उसमें तो उस उसमें काम कर लिया, लेकिन हमने यहाँ पे एमसीडी में भी आम आदमी को पार्टी को वोट दिया, लेकिन वहाँ बीजेपी का वो कैंडिडेट जीत गया, तो वो फिर उस समस्या का तो हल हो ही नहीं सकता ना इस तरीके से। कि हम तो चाहते थे कि एमसीडी में भी आम आदमी पार्टी रहे, जिससे कि यहाँ का माहौल ठीक रहे और साफ़ सफाई रहे। इसी कारण की वजह से यहाँ का कोई डेवलपमेंट नहीं हो रहा। हमारे एरिया का तो बिल्कुल डेवलपमेंट नहीं है। और यहाँ अगर आपने माहौल देखना है तो शाम को आके देखिए, पूरी गली में दारूबाज सारे रहते हैं। हमें अपने बीवी बच्चों को ले रात के टाइम यहाँ छोड़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। रात को आते टाइम आप देखिए कि यहाँ कितनी दारू पी जाती है। बहुत ही ख़राब माहौल है हमारे एरिए का, और नेगेटिविटी तो हमारे एरिए की बहुत जगह हम जानते ही हैं कि कैसे इस एरिए का नाम है, हम देखते हैं।
मैं कुछ नेगेटिविटी जैसे कि आप बता रहे हैं तो मैं उनके बारे में थोड़ा सा जानना चाहूँगी।
नेगेटिविटी यही है कि मैम शाम के टाइम यहाँ जुआ भी होते हैं, कभी आप आइए दारू भी पी जाती है। हमारे रिश्तेदार आते हैं तो उनको बहुत घर बहुत ही ख़राब माहौल पड़ता है, प्रभाव हमारे एरिए का। लोग एक्चुअली वहाँ थोड़ा सा और नेगेटिव लोग रहते हैं आगे जाके। अगर कोई चोरी करेगा तो वो हमारी गली से भागेगा, तो वो नाम हमारी गली का ही बदनाम होता है, फूल वाली गली का था, फूल वाली गली का। तो हम बहुत ही बुरा हाल है मैम यहाँ पे। और इसके बारे में मैं और क्या कहूँ, और कोई ना विधायक सोचता, ना कोई एमसीडी के जो हमारे और भी लोग हैं, कोई कुछ नहीं सोचते मैम। और और मैं और कहूँगा, कोरोना काल में हम कहते देखते थे कि भाई हमने ये किया, किसी ने कुछ नहीं किया, हमने देखा। और मैं वैसे एक नॉर्मल आदमी हूँ, मैं किसी पार्टी से जुड़ा हुआ नहीं हूँ। मेरे से जो बना था मैंने अपने हिसाब से मैंने उन लोगों के साथ दिया। और मैंने यहाँ देखा कि जो राशन बटा या जो भी बचा, शक्ल देख के बटा। मैंने कई गरीब लोग हैं जिनके पास, बेचारों के पास वो चीज़ नहीं पहुँची, मैंने देखा वो नहीं पहुँची, वो हमने प्रोवाइड करी। ना मैं किसी पार्टी से हूँ, ना मैं हूँ, एक छोटा सा बिजनेसमैन हूँ मैं, जो मेरे से बेचारे के लिए हुआ मैंने वो किया। ना मैं किसी पार्टी से जुड़ना चाहता इसलिए। और मैं तो देखता हूँ कि माहौल बहुत ही ख़राब है हमारे एरिए का। लेकिन मैं सबसे आने वाले विधायक या जो भी एमसीडी में खड़े हों तो उनसे मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा, चाहे वो आपको, आप किसी भी पार्टी से हो, आप सभी के बारे में सोचिए। आप अगर यहाँ से आपको वोट नहीं मिला तो आप ऐसा माहौल कीजिए कि अगली बार आपको वोट हम यहाँ से दें कि नहीं भी उन्होंने ऐसा काम किया, चाहे वो बीजेपी का हो, आम आदमी को तो हम देते ही हैं, वैसे तो यहाँ ज़्यादातर आम आदमी को मिलता है। तो मैं बीजेपी के लोगों से भी ये कहूँगा कि आप यहाँ काम कीजिए अच्छा, जिससे कि हम आपको भी वोट दे सकें, यहाँ माहौल बने। तो ये नहीं बन पाता हमारे एरिया में मैम।
जैसे कि आपने देखा, अभी हम मौजूद थे karol bagh के वार्ड तिरासी में, तो यहाँ पर हमने लोगों की राय जानी। तो यहाँ जो लोगों की राय थी वो काफ़ी मिली जुली थी। कोई यहाँ की समस्याओं से जूझ रहा है तो कुछ लोग उसी समस्याओं में खुश हैं। तो ये चुनाव कितना मुश्किल होने वाला है ये तो चुनाव की तारीख या रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा। तो जानने के लिए बने रहिए The News15 के साथ। शिवानी मांगवानी, कैमरामैन प्रताप के साथ।